जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गई हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए कि जब शरीर पर शक्ति, दैविक शक्ति आती है तो कौन सी ऐसी सावधानियां होती है जो भगत को जरूर बरतनी चाहिए, जरूर अपनानी चाहिए। तो आज की वीडियो इसी विषय पे होने वाली है। अगर आपके शरीर पर दैविक शक्ति आती है तो किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए, अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी करके रखिए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। शरीर में जब देविक शक्तियों का वास होता है, जब देवी शक्ति शरीर को चुनती है, तो कोई ना कोई तो कारण, कोई ना कोई रीजन, कुछ ना कुछ तो उद्देश्य होता ही है। क्योंकि जब भगवान ने हमें कोई शक्ति प्रदान करी है, कोई ऊर्जा प्रदान करी है, तो हमारा भी एक नैतिक फर्ज बनता है उस ऊर्जा के प्रति, अपने इष्ट आराध्य के प्रति, कि हम उन शक्तियों को संभाल के रखें और नियम के अनुसार ही संचालू रूप पे चालू रखें। कैसा है, कई बार व्यक्ति शक्ति के मध्य में कुछ ऐसे कैसे कार्य कर देता है जिसके कारण शक्तियां रुष्ट होती हैं, फिर उन्हें वो अनुभव भी नहीं होते, फिर उन्हें वो पता नहीं लगता कि वाकई में हमारे शरीर पर कोई शक्ति थी या क्या था। देखिए, जब हम भगवान की पूजा करते हैं, आराधना करते हैं, नित्य सेवा करते हैं, इसमें तो सच्चाई है। जो अपने इष्ट आराध्य की सेवा पूजा याचना करेगा उसे उनकी कृपा तो जरूर प्राप्त होगी, क्योंकि इस कृपा को लेने के लिए बीच में कोई व्यक्ति रोक नहीं सकता। क्योंकि हम भगवान की जब पूजा कर रहे हैं वो हमारी खुद की आत्मा का मिलन है अपने इष्ट आराध्य से। उस पूजा को कौन रोक दे। और जब वो कृपा हमें प्राप्त हो जाती है तो हमारे अंदर सबसे पहला कार्य क्या होता है, अहंकार नहीं होना चाहिए। अहंकार, कहते हैं कि अहंकार के मध्य में आदमी पागल होता है। अहंकार जिस भी व्यक्ति को अपनी शक्ति का हो, धन का हो, बोध का हो, बुद्धि का हो, ज्ञान का हो, विवेक का हो, हमेशा नीच का सामना करना ही पड़ेगा। भगवान ने स्वयं कहा है। देखिए, भगवान राम से आपको बहुत कुछ शिक्षा मिलती है सीखने को, क्योंकि वो आदर्शवादी है। वो आदर्श, उन्होंने मर्यादा में रहकर युद्ध को लड़ा, मर्यादा से विरुद्ध रहकर नहीं लड़ा। उन्होंने माया का प्रवचन नहीं रचा जो कि रावण ने रचा। शक्ति के मध्य में फिर भी रावण को हार का सामना करना पड़ा। कहते हैं कि जब जब भगवान श्री हरि के कानों से दो राक्षस, दो असुर प्रकट हुए थे, उन असुरों ने काफी वर्षों तक भगवान के साथ युद्ध करा, लेकिन प्रपंचन और षड्यंत्र नहीं रचा, तो वो युद्ध में भगवान से भी नहीं हारे। तो इसी प्रकार से जब हम भगवान की शक्ति, दिव्य कृपाएं हमें प्राप्त होती हैं, तो हमें उन कृपाओं का विशेष उद्देश्य रखना चाहिए, किस लिए हम भगवान की शक्ति को हासिल कर रहे हैं। और अगर भगवान ने हमें चुन ही लिया है तो हमें कैसे करना चाहिए, किसी भी दूसरे की निंदा नहीं करनी चाहिए। जिसके पास शक्ति है कभी उसकी बुराई ना कीजिए, क्योंकि भगवान की शक्तियां कभी भी सभी को एक समान देखती हैं।
ये नहीं देखती कि कभी मैं ज्यादा बड़ा या वो ज्यादा बड़ा, वो ज्यादा बड़ा, कुछ नहीं है। जिसको भगवान से प्रेम है उसे इन चीजों का ला-, लोभ लालच है ही नहीं, ना धन का रहेगा ना दौलत का रहेगा। तीसरी बात ये होती है कि जन के कल्याण के लिए वो व्यक्ति हमेशा उत्तेजित रहता है। जन के कल्याण में अगर आपके पास भगवान की कृपा है तो अधिक से अधिक उपकार करने की कोशिश कीजिए जहां तक आपसे संभव होता है। उसके बाद भगवान का रास्ता दिखा दीजिए। देखिए, करने वाले आप भगवान की पूजा को दिखाने वाले व्यक्ति हो। अगर भगवान ने आपको चुना है तो उसके पीछे कोई रीजन है, कोई ना कोई कारण है, कोई ना कोई शक्ति काम करने चाहती है, तभी उस भगवान ने आपको चुना है। अगर ऐसे चुनाव को आप भटका दो, ऐसे चुनाव को अगर उद्देश्य से हीन कर दो, तो आपका तो नुकसान होना ही होना है, क्योंकि भगवान शक्ति उन्हें प्रदान करता है जिनसे उन्हें कुछ कार्य करवाना होता है, जिनके द्वारा। नहीं तो ऐसे इस पूरे संसार पे देखो, श-, आत्मा रूपी शक्ति तो सभी के पास है। श-, शर्त ये होती है कि भगवान ने हर व्यक्ति के शरीर में शक्ति तो दे रखी है, लेकिन उजागर किसी किसी की होती है। जो व्यक्ति नित्य नेम से प्रभु के प्रति लगन लगा ली, मान लीजिए किसी व्यक्ति ने लगातार एक साल से एक ही मंत्र से भगवान की आराधना कर रहा है, मन में कोई छल नहीं है, कोई कपट नहीं है, कोई अहंकार नहीं है, सिर्फ भगवान के मंत्रों का गुणगान कर रहा है, तो उसके साथ भगवान की दिव्य शक्तियां चलती हैं, दिव्य कृपा चलती है। अब मैंने आपको बोल दिया कि एक साल, और कोई व्यक्ति बारह साल से भी अगर भगवान की पूजा कर रहा है और लगन से नहीं कर रहा है और अहंकार से कर रहा है और दिखावे से कर रहा है, तो उसके साथ कोई शक्तियां नहीं चलती है। शक्तियां सच्चाई का बोध जानती हैं, उन्हें पता है कि कौन व्यक्ति सच्ची आत्मा से अपने इष्ट आराध्य की तारीफ कर रहा है। उन्हें दिखाने की आवश्यकता नहीं पड़ती, क्योंकि उन्हें प्रचार की आवश्यकता नहीं है। भगवान का प्रचार करने के लिए हम होते कौन हैं? भगवान तो स्वयं एक प्रचारिक शक्ति है, वो हमारे मुख के माध्यम से कुछ भी करवा सकते हैं, लेकिन वो किसी व्यक्तिगत विशेष को मुख्य बनाने के लिए, जैसे किसी का नाम, भक्त के बगैर उनकी कोई शान नहीं है। अगर भक्त का नाम नहीं होता तो भगवान की भी कोई शान नहीं होती। <clears throat> माँ वैष्णो ने, वैष्णो वहां प्रकट हुई तो प्रकट हुई, वहां श्रीधर भगत को बनाया, ज्वाला में धानु भगत को बनाया, अब माँ काली रामकृष्ण परमहंस जी को बनाया, अब उसके बाद राधा भगवान श्री कृष्ण मीरा को बनाया। तो ऐसे इतिहास के पन्नों में उन्हीं शख्सों का जिन्होंने बलिदान दिया है अपने इष्ट। अभी आप देख रहे हो राधा रानी की जो नाम ले रहे हैं, प्रेमानंद जी महाराज ले रहे हैं, तो लगातार राधा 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 राधा। तो ऐसे ही उन्हें किसी प्रकार का लोभ लालच नहीं है, भगवान उन्हें अपने आप बनाते हैं। अगर आपको भी कोई दिव्य शक्ति प्राप्त हुई है, परमात्मा की कोई कृपा प्राप्त हुई है, तो कभी अहंकार मत करना। अहंकार ही नाश की निशानी है। घमंड और अहंकार व्यक्ति चाहे धन का करे, चाहे विवेक का करे, चाहे बुद्धि का करे, चाहे ज्ञान का करे, उसके एंड में एक अक्षर जरूर आता है, नाश। अगर अहंकार आता है, अगर अहंकार नहीं आता तो कोई भी शक्ति दिव्यवान बनने में कोई नहीं रोक सकता।
अगर आपके पास शक्तियां हैं, भगवान की कृपा है, दूत महाराज की कृपा है, वीर की कृपा है, तो अहंकार ना कीजिए। प्रभु को कहिए कि हे प्रभु, सब आपका दिया हुआ है, सब आपका दिया खा रहे हैं, आपके नाम का प्रचार करें और आपके नाम से ही खा रहे हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है परमात्मा के चरणों से, क्योंकि ये पापी पेट आपको भी प्रदान हुआ है। दो वक्त की रोटी का निवाला वो स्वयं आपको देता है, उन-, उन्होंने अधिकार दिया है, तभी आप उन अपने इष्ट आराध्य की सेवा कर रहे हो। अगर अधिकार नहीं दिया होता तो हम सेवा वो पचता भी नहीं है। कई बार आप देखते हो ना, ब्राह्मण को जैसे कि मंदिर में चढ़ाया हुआ सब कुछ पचने लग जाता है। क्यों पचता है? क्योंकि वो भगवान की नित्य पूजा याचना करते हैं, उनका कर्म है, क्योंकि कर्म के अनुसार वो अपना कर्म कर रहे हैं। जिस दिन वो कर्म से भ्रष्ट हो जाएंगे उस दिन वो चीजें इफेक्ट करने लग जाएंगी। इसी प्रकार से जब भगवान की सेवा करते हैं तो आपको भगवान अधिकार देते हैं अपने आप ही। अगर कोई व्यक्ति आपको कोई गिफ्ट दे रहा है तो वो अधि-, भगवान ने अधिकार दिलाया है, ये किसी और ने नहीं दिलाया, प्रमुख बनाने वाला नहीं तो वो तो एक सेकंड में घेर दे किसी को भी। जिसके अंदर म-, वो, जिसके अंदर अहंकार की बू हो, जिसमें घमंड हो, उसको तो कभी नहीं नीचे उतार सकता है। इसलिए परमात्मा की शक्ति को कभी ललकारे नहीं। परमात्मा की शक्ति अपने तरीके से काम करती है, अपनी सूझ से काम करती है। उनके पास बुद्धि विवेक सब कुछ होता है, सिर्फ नहीं होता तो क्या नहीं होता? अहंकार। अहंकार नाश की निशानी है। भगवान राम ने कभी अपनी शक्तियों का अहंकार नहीं किया। जब बाली के, जब सुग्रीव के पास गए तो सुग्रीव ने कहा कि आप दो जटा दो सिर पर बांधे हुए हैं, क्या आप रावण जैसे, ए, उसको मार दोगे? तब और बाली जो है इतना महाबली है, रावण को भी अपनी कांच में जिसने दबा रखा था, तो आप उसको कैसे मार दोगे? तब भगवान ने कहा कि सब अपने समय से हो जाएगा। लेकिन भगवान उनने फिर भी वो नहीं माना, फिर भी नहीं माना। फिर कहते कि चलो मैं मान गया, मैं विश्वास करता हूं, हे प्रभु मैं विश्वास करता हूं, लेकिन जो मेरे सैनिक हैं इनको तो विश्वास दिलाना पड़ेगा ना। तो उनके लिए भगवान ने एक ही तीर से सात पेड़ों को छीन दिया एक सेकंड में। तो एक ही तीर से जब सात पेड़ cut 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 करते गिर गए, तब सभी ने जय जय सिया राम के नारे लगा दिए। तो इसी प्रकार से भगवान ने फिर भी अहंकार नहीं किया, फिर भी उसे बाली से मुक्ति दिलाई और उसे कहा कि अभी तो जैसे कि बरसात है तो तू उसके बाद आ और युद्ध के लिए हमारा सहयोग कर। लेकिन वो म-, राजा के जो आपको पता है कि जब किसी को धन दौलत मिल जाता है तो उसके अंदर अहंकार उत्पन्न हो जाता है, वो भूल जाता है कि मैं क्या था और मैंने क्या वचन किए थे। इसी प्रकार से हमने अपनी माँ के गर्भ में भगवान से वचन कर रखे हैं, भगवान की नित्य सेवा करना, पूजा करना, याचना करना, क्योंकि हम उनकी संतान हैं, तो हमें अपने उद्देश्य से भ्रष्ट नहीं होना चाहिए, अपने उद्देश्य पर कायम रहना चाहिए। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज।
यही सावधानियां हमें बरतनी।
ये सावधानियां बरतिए ताकि आप भी अपनी शक्तियों को ना खोएं, क्योंकि भगवान जब कृपा देता है चुनता है, और जब वो चुन लेता है, महाभारत के युद्ध में अर्जुन को चुना, इसी प्रकार से आप कभी भी देख लेना कि जहां जहां सुग्रीव को चुना बाली के अलावा, तो इसी प्रकार से भगवान खुद चुनाव करते हैं। अगर आपके ऊपर भी कोई कृपा है तो भगवान ने आपको चुना है। तो इसीलिए वीडियो अच्छी लगती है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि कोई व्यक्ति अगर अपने पथ से भटक रहा हो तो वो ये वीडियो उसके तक भी पहुंच सके। जय सीताराम।